सूरत के चोग बजार थानक शेत्र में गुरुवार दोपैर को रिक्षा चालक ने की यूवक पर चाकु से वार कर उसकी निर्मम हत्या कर दी थी हत्या की गुत्ती सुलजा कर क्राइम ब्रांच पुलिस ने आरोपी को गिराफ़तार कर लिया है पुलिस ने बताया कि आरोपी ओटो रिक्षा चालक है गुरुवार को दोपैर के समय वो रिक्षा लेक त्रिमेडी सोसाइटी के पास से जा रहा था उस दोरान परेश कोश्टी ने उसे रोक कर यह कहा था कि लुक्खे तू हमारी सोसाइटी में नहीं आना चाहिए और उसे चांटा मार दिया था उस वक्त आरोपी वहां से चला गया था लेकिन कुछ देर के बाद सबजी के ठेले से चाकू लेकर आया और परेश पर वार करके उसकी हत्या कर दी और फरार हो गया लेकिन पुलीस ने कुछी समय में उसे गिरफतार कर लिया और अब आगे की जात सुरू की है रिपोर्ट बाई परविन पठान समाचार इंडिया नियोस सूरत बुल्चाल थेली एने कारणे आरोपी ने केया मुझब के मरण जनार एने जापट मारेली तेनी अदावत राखी ए आरोपी नरेंद्र उर्फे जाडियो छे ए स्थर चोडीने जतोरेलो अने थोडी जबार मा एक शाकबाजी ना लारी उपर थी एक चप्पू लई अने त बुल्चाल थेलो अतो गुणा नी गंबीरता जोता क्राइम ब्रांचे द्वारा ताजकाल एक टीमो रवाना करवा मा वेल आज रोज आ गुणाव मा संडो वाईल आरोपी नरेंद्र उर्फे जाडियो सिंग्वान नी धरपकड करवा मा वीचे अने आरोपी ने चोड़ पॉलिशेशन मा समख्वाने तज्वी चालोज